शिवपुरी के देहाथ थाना शेत्र अंतरगत गोशला शेत्र में एक साल पहले नाबालिक बच्ची के साथ दुशकर्म का मामला सामने आया था जिसके बाद आरोपी के खिलाब केस दर्ज कर लिया गया था जानकारी के नुसार एक साल पहले देहाथ थाना शेत्र अंतरगत नाबालिक बारिका के साथ आरोपी रामजी लाल धाकर द्वारा दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया गया था मामले के बाद सही आरोपी फरार चल रहा है जिसके घर पर आज मामा का बुल्डोजर चला है बताना होगा कि देहाथ थाना पुलीस अपने दल बल के साथ गोशाला मस्जित के पास उसके अतिकर्मन पर पहुची जहां उसने दो पाटोर का अवेद निर्मान कर रखा था दोनों पाटोर को ध्वस्त किया गया आगे भी ये कारिवेही लगातार जारी रहेगी शिवपूरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट रह रहा था उसमें दो पाटोर से मना रही थी तो जो की फराड़ा है अभी तक नहीं मिला है उसकी जो उसका कब्जा था उसको आज कब्जा मुक्त किया गया कितने लोगों को चन्यत किया गया दिया थाने शेतर में जिनके उपर अपराद पंजीवा तेया से और उनके इस परिवार में और कोई भी हैं यहां पे इस परिवार में ये दोई थे और दोई इसके ये कंब्रे बने गए थे इनका वाज अर्तिकाण मुक्त कराया गया है तो नोटेट बगहरे चुका है तो पूर में सुचना भी दीग गई थे नोटेट चस्पा किया गया है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना बुले